आज की अपनी इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं लेक्चर नमबर 24 जिसमें हम एवरेज टॉपिक से रिलेटेड यूपेस से में पूछे गए कुछ प्रिवेस एर क्वेस्टिन्स दिखेंगे और उनको सॉल्फ करेंगे और मैंने एवरेज का जो बेसिक है कि एवरेज का जो भी फॉर्मला होता है और एवरेज किस तरीके से हम सॉल्फ करते हैं उसके जो फॉर्मला है मैंने अपनी प्रिवेस वीडियो यानि की लेक्चर नमबर 23 में आपके लिए अपलोट कर दिये हैं अगर आपने lecture number 23 नहीं देखा है तो please उसको जाके देखिए because उसके बाद ही आप lecture number 24 में जो मैं questions solve करवाऊंगी उनको समझ पाएंगे because इनको समझने के लिए formula का आपको पता होना जरूरी है ठीक है तो चलिए time waste ना करते हुए अपना पहला question देखते हैं question number first यहाँ पर illustration 4 लिखा हुआ है आप उसको अपना first मानिए question में वो आपसे बोल रहा है the average marks of 10 students of a class is 26 सबसे पहले तो side में मैं एक formula जोगी average का है वो मैं लिखना चाहती हूँ average का formula होता है sum of observation ठीक है जो भी observation है अब वो किसी के marks है है या पैसे है कुछ भी है sum of observation मैं shortcut में लिख रही हूँ upon number of observation ठीक है number of observation अब वो observation कुछ भी हो सकता है वो number of people हो सकते है number of students हो सकते है या उनके marks हो सकते है या उनकी salary हो सकते है it can be anything ठीक है तो आपको बस यह formula सबसे important है और यह पता है तो आप question को solve कर लेंगे तो हां आईए question पर चलते हैं question में वो बोल रहा है average marks of 10 students of a class is 26 class है एक जिसमें 10 बच्चे हैं उनके average marks है जो दिया हुए पहले वो solve कर लेते हैं average marks average marks of 10 students ठीक है 10 students 10 students के यानि की पूरी class में 10 ही बच्चे हैं और उनका average marks 26 दिया है अगर उनका average जो है 10 बच्चों का 26 है तो total कितने marks होंगे total marks 10 बच्चों के total marks of 10 students कितना होगा अगर मैं यहां पर उपर लिखा है sum of observation यानि की total यह है number of observation कितने हैं यहां इस case में 10 बच्चे हैं और average कितना है 26 तो अगर यहां पर इस formula में पूट कर दूँ average क्या है उनका 26 है equals to total यानि कि sum जो है मुझसे पूछा गया है जो कि हम हमें यहां निकालना है और number of observation यानि कि यहां पर number of observation है students कितने students है 10 तो यह 10 जो है इदर जाके 26 से multiply हो जाएगा यानि कि sum total marks 10 बच्चों का कितना हो जाएगा 260 समझे आप इस formula से आप average निकाल सकते हैं अगर तो इस formula से आप sum भी निकाल सकते हैं आपको अगर average और number of observation पता है तो यहां पर average 26 था और number of observation आपकी 10 थी कि number of students आपके 10 है और उन 10 का जो average था वो 26 था आपने इस formula पुट करके sum of marks निकाल लिया ठीक है now फिर अगली लैंड में बोला है where average marks of past students is 80 average marks जो है average marks किसका past students का जो बच्चे past हो गए है आप past से समझा ना past students है तो average marks of past students is 80 तो यानि कि जितने बच्चे past हुए है 10 में से जितने भी past हुए है उनका average है 80 तो total marks of past कितना होगा total marks of past मैं statement नहीं लिख रहे हूं because this question को solve करना important है statement के marks नहीं है option में जो आपको option दी है उसमें से correct answer को mark करने के marks है तो मैं जिस shortcut में आपके लिख रहे हूं ठीक है तो total कितने होंगे past के अगर average बच्चे जो की past है वो 80 है तो total marks उनके कितने होंगे तो इसको जानने के लिए 80 जो है average आपको पता है आपको number of observation sorry number of students पता होना चाहिए जो past हो है वो आपको नहीं पता है ठीक है और और फिर इसके बाद तो इसको यहां पर आभी के लिए मैं रोग देती हूं तो आपको फिर बोला है average marks of face students is 20 20 जो है वो fail हुए है तो पूछा है find the number of students who are past तो हम let कर लेते हैं कि past जो है वो x है ठीक है यहां पर मैंने let कर लिया क्योंकि हमें दिया नहीं तो टोटल कितना हो जाएगा 80x, ठीक है, अगर past students x हैं, तो fail कितने होंगे, total minus pass कर दूगे, तो fail आजाएगे, पूरी class में जितने बच्चे हैं, यानि कि 10, उसमें से जितने pass होए, यानि कि x, मैं minus कर दूँ, तो fail का number पर चल जाएगा, यानि कि fail students है 10 minus x, और फिर बोला है, average marks of fail students क्या है, fail students का average दिया हुआ है, average marks of failed, तो fail का average marks है, वो क्या दिया हुआ है, हमको 20, ठीक है, average दिया हुआ है, हमको 20, number of students जो की fail है, वो है 10 minus x, तो total marks of, total क्या होगा marks, total marks of failed कितना होगा, अब आप समझ गई होंगे, average को अगर मैं number of failed students से multiply कर दूँ, तो number of failed है, average है उनका 20, और failed कितने है, 10 minus x, क्योंकि past x है, total 10 है, तो fail कितने होगे, total में से past बच्ची minus कर देंगे, तो failed आजेंगे, तो जब हम इसको solve करेंगे, तो हमको मिल जाएगा, 200 minus 20 x, तो अब आपको पूरी class के 10 बच्चों के total number पता हैं, अगर जोड़ दूँ तो, ठीक है, फिर उसी class में से जितने बच्चे past हुए हैं, उनके total marks पता हैं, फिर उसी class में से जितने fail हुए हैं, उतने पता हैं, तो क्या हम कह सकते हैं, कि sum of past plus failed, sum of past student plus failed students के marks, equal होंगे total marks के, total students के marks न, बताएए आप खुदी, total marks तो सारे बच्चों का यह न, चाहे pass हो, चाहे fail हो, उन्हीं के marks का total तो total है, तो past और fail का अगर मैं sum कर दू, तो वो total students के marks जोंगे, उसके equal हो जागा है, यानि कि past students के total है 80x, sum, ठीक है, failed students के total marks कितने हैं, failed के, वो हैं 200 minus 20x, और पूरी class के total कितने marks हैं, 260, यह हमको मिलगा equation जिसे हमको solve करना है, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, 80x minus 20x हो जाएगा 60x, ठीक है, और यह 260 है, यहाँ पर यह 200 है, जब यह धर जाके 260 में से subtract होगा, तो आपको यहाँ पर 260 माइनस 260 ही मिलेगा, जिससे आपको पतल लग गया कि x की value है 1, x क्या था, x था number of past students, जो कि हमसे पूछा भी गया था, find the number of students who are past, यानि कि अगर x 1 है, तो past students यानि कि 1 है, यानि कि option A is the correct answer, ठीक है, I hope आपको यह solution यह थोड़ा complicated है, बिल्कुल है, इसी तरीकी से question UPSC पूछता है, तो मैं एक बार के लिए shortcut में आपको revise करवा देती हूँ, उन्होंने हमको पूछा था, find the number of students जो past होए, तो हमने let कर लिया, past जो होए, वो x है, तो अगर class में 10 बच्चे हैं और उनका average 26 है, तो उनका total कितना होगा, यह होता है total, अगर average 26 है, number of student 10 है, तो 10 और 26 आपस में 10 जाके multiply जाएगा, तो आपको total of 10 students में जाएगा, जो कि यह मिल गया, फिर आपको average पता था, 80 past students का, जो है 80 marks, और total past students कितने होंगे, फिर, उनका average marks into number of past students, जो कि थे x, तो वो हुआ 80x, तो total हमें क्या पता चला, average को अगर हम number of fail students से multiply कर दें, तो average था 20, और number of fail students कितने है, 10-x, उनको आपस multiply किया, तो हमको total मिल गया, fail students के marks, चिक है, तो जब हमने past students का total marks और fail students का total marks आपस में add किया, तो हमको 260 मिला, जो कि हमें पता है कि 260 जो है, पूरी class के marks का sum है, चाहे fail हुए हो, सारे बच्चे चाहे पास हुए हो, उनके marks का sum है 260, तो हमने इसी चीज़ को यहाँ पर put कर दिया और उससे हमें x की value मिल गई, x की value हमको 1 मिली, जिससे हमें पता चल गया कि number of students जो पास हुए, वो 1 है, because x जो कि हमने माना था, वो पास students को माना था, बिल्टकुल अराम से समझा के आपके लिए भी upload कर दूँगी, बढ़ अगर आपको नहीं समझ मैं है, तो please मुझसे पूछना, बाकि आप यह समझ जाएंगे, अभी एगगो question और करते हैं, तो आपको और clear हो जाएगा concept, अगला question देखते हैं, यह काफी easy question है, और जैसे कि आप देख सकते हो, UPSC Civil Services 2007 में भी पूछा गया है, इस question में वो आप से कह रहा है, the average salary of 100 employees in an office is 16,000 per month, एक office है, जिसमें 100 लोग काम करते हैं, और उन सभी 100 के 100 लोग की average salary जो है, वो 16,000 रुपे है, एक महिने की, तो जिनके अंडर वो काम करते हैं, यानि कि वहां का management, उन्होंने decide कि चलिए सारे employees, जितने भी हमारे पास काम करते हैं, उनकी salary न 5% बढ़ा देते हैं, जितना वो अभी कमा रहे हैं, उसका 5% बढ़ा देते हैं, ठीक है, ट्रांस्पोर्टेशन के 800 रुपे मिला करते थे, उनको उनकी salary में, उसको उन लोगों ने काट लिया, तो फिर आप से पूछा है, बताओ, 5% increment और फिर वो जो 800 रुपे कटे, उसके बाद अब उनको कितनी salary मिलती है, ठीक है, यह सब हो जाने के बाद, अब उनको कितनी salary मिलती है, तो जैसे कि आपको question में बताया है, कि 16,000 जो है, वो employees की average salary है, और उस average salary में, जो है, 5% raise किया है न, तो पहले तो हम निकाल लेते है, 5% क्या होता है, increment हुआ है 5% का, salary में, increment हुआ है 5% का, तो पहले तो 5% of 16,000 क्या है, 5% of rupees, 16,000, क्योंकि 16,000 का 5% इसलिल निकाल रहे है, क्योंकि यह वो salary है, जो लगबख सारे employees की है, तो average का ही तो 5% निकालेंगे, total का 5% क्यों निकालना है हमको, हमको हर एक बंदे की 5% बढ़ रही है, पूरे staff की, पूरे 100 employees की 5% नहीं बढ़ रही है, total मिलाके की हम total का 5% निकालेंगे, हर एक employee की अपनी 5% बढ़ रही है, तो हर एक employee का जो खुद का average 16,000 है, हम उसका 5% निकालेंगे, तो 5% of 16,000 क्या होता है, कैसे निकालेंगे, 5 into 16,000, जिसमें से यह cancel हो जाएगा, और 160 into 5 करेंगे, तो आपको मिलेगा, rupees 800, यानि की उनकी salary में 800 रुपे की बढ़ रही होगी अब, तो after increment, 5% बढ़ने के बाद, उनकी salary कितनी हो गई, पहले थी 16,000, जिसके 5% बढ़ा है, यानि की अब हो गई 16,800, ठीक है, तो अब salary हो गई 16,800, फिर उन्होंने बोला है, कि जो salary, अब आप ये चीज़ नोटिस कर सकते हो, increment हुआ तो हो गई 16,800, और फिर उसमें अगली line में बोला है, कि 800 पर मंत जो है, अब उनकी salary में से, उन्होंने हटा भी दिया, तो यही 800 दुवारा माइनस हो जाएगा, तो उनकी salary अभी भी 16,000 ही रही, average, average ही पूछी है, तो सब कुछ average में ही चलेगा, ठीक है, average पूछी है, तो अभी भी उनकी average ही रही, क्योंकि 5% 16,000 गा 800 था, तो यानि कि उनकी salary की, average salary में 800 रुपे बढ़ गए, ठीक है, फिर बोला है, उनकी salary में से, जो कि उनकी average थी पहले, उसी में से 800 कट भी गए, वो कट भी गए, मैं लग जो बढ़ा, उतना कट भी गया, तो salary तो उतनी क्योंतनी रही ना, तो ये after increment 16,800, ठीक है, और फिर बोला है, कि ट्रांसपोर्ट अलाउमेंस को जो है, stop कर दिया गया, stopped, ट्रांसपोर्ट अलाउमेंस को stop कर दिया गया, कितने रूपे काट दिये गए, 800, यानि कि 16,800 में से, 800 रूपे भी काट दिये गए, तो कितने रूपे हुए, उनके 16,000 ही हुए, यानि कि monthly income, उनकी अभी भी 16,000 ही है, no difference at all, क्योंकि 5% बढ़ा, जो कि 800 था वो बढ़ा, और फिर वो या 800 दुबारा से कम भी हो गया, तो 16,000 रही सेलरी, तो यही स्का correct answer है, option A, ठीक है, चलिए एक और question देख लेते हैं, इस question में वो आप से कह रहा है, the average contribution of 5 men to a fund is Rs. 35, पाँच आद्मियों ने मिलके कुछ contribution किया है, जिसका अगर हमने average निकाला, तो वो Rs. 35 मिला हमको, ठीक है, फिर क्या होता है, 6th man joins, एक और छठा बंदा join करता है, उस contribution को, और वो कितना pay कर रहा है, pays 35 more than resultant average of 6 men, वो pay कर रहा है, 35 more than resultant average of 6 men, यानि कि 6 आद्मियों का जितना average बनता है, उसमें 35 रुपे जादा pay कर रहा है, तो आपको पूछा गया है, find the total contribution of all 6 men, तो 6 आद्मियों का total contribution कितना है, पहले तो हम let कर लेते हैं, total हम से पूछा है, वो हम निकाल लेंगे, पहले हम let कर लेते हैं, तो हम से बोला है, 5 men, अगर उनका average है 35, ठीक है, और वो खुद है 5 आदमी, तो उनका total कितना होगा, average into number of men, तो average है 35 into number of men है 5, 35 into 5 is rupees 175, यानि कि 5 आदमी मिला कर 175 रुपे पे कर रहे हैं, contribute कर रहे हैं, फिर उन्होंने बोला है, कि जो छटा आदमी है, जब वो जॉइन कर रहा है, वो कित्ते रुपे पे कर रहे है, 6th person कितना पे कर रहे है, यह 6 men कितना पे कर रहे है, 6 men पे कर रहे है, 6 men के average में 35 रुपे जादा, 6 men का average क्या है, एक्स उसमें 35 उर्फे जादा प्पे कर रहा है वो चीड़र तो आप से बोला गया कि टोटल खिलीशन निकालो और में तो वह हमें पता है एवरेज ऑफ शुक्स मैं है एक्स एवरेज का फॉर्मला होता है average is equals to total ये average किसका है 6 men का तो total भी 6 men का किया जाएगा 5 men का total है 175 plus 6 men ने pay किया है x plus 35 तो ये total हो गया 6 आदमियों का और कितने आदमियों है 6 ये है average ये है total और ये है number of men ठीक है ये उनका average है 6 आदमियों के pay करने का average है x total उन्होंने pay किया है इतना और कितने number of आदमी है 6 total कैसे आया है ये 5 आदमियों का contribution है 175 और ये 6 अकेले का contribution है क्योंकि 6 ने x में average में 35 रुपीज ज्यादा pay करे है 6 आदमियों के average में 35 ज्यादा pay करे है तो अब चलिए इसको solve करेते हैं ये 6 इसके पास जाएगा तो हो जाएगा 6x 175 प्लस x प्लस 35 ये x जब इस वाले 6x के पास जाएगा तो subscribe के 5x हो जाएगा और 175 जब 35 में add होगा तो ये हो जाएगा 210 जब हम इसको solve करेंगे तो हमको वह x की value मिलेगी 42 यानि की average जो है 6 लोगों का एक्स तो 6 लोगों का एवरेज था ना एक्स जो है हमारा वह 6 लोगों का average है तो यानि की 6 लोगों का average है 42 पर पूछा क्या है हम से total contribution of six men तो total कैसे पता चलेगा average in two number of men total हमको कैसे पता चलता है average क्या है 6 आदमियों का 6 men का total निकालना है ठीक है average होता है total upon number of men तो total हमें निकालना है average क्या है 6 आदमियों का 42 और number of कितने आदमी है 6 42 into 6 करेंगे तो क्या मिलेगा 6 to the 12, 6 for the 24, 25 252 rupees यानि कि 6 आदमियों ने मिलाकर कितने रूपे लगाए है 252 यानि कि option D is the correct answer I hope आपको यह solution समझ में आया होगा ठीक है पहले हमको 5 आदमियों का दिया गया था कि इतना 35 उनका average है तो हमने उनके average और number of men से हमने उनका total contribution निकाल लिया और 6 person के लिए बोला गया थे कि 6 person ने इतने रूपे पे किया है कितने जो की 6 लोगों के average में 35 रूपे ज्यादा तो हमने लेट कर लिया कि 6 लोगों का average जो है वो X है उसमें 35 रूपे ज्यादा तो हमारी X की value आ गई जो की थी हमारा average of 6 men अगर 6 men का average 42 है और number of men 6 है तो total कितना होगा 42 into 6 252 ठीक है इसी तरीके से हमने इस question को solve कर लिया एक और question देख लेते हैं The average salary of the entire staff in an office is rupees 200 per day एक office है जाके staff की जो average salary है हर दिन की जो average salary है वो 200 रूपे है पूरे staff की कितने है number staff में कितने लोग है नहीं बताया है बस इतना बोला है कि पूरे staff की जो salary है वो 200 रूपे है ठीक है फिर बोला है कि the average salary of officers is rupees 550 यानि कि वहाँ पे अलग-अलग post पे काम करने लोग है तो जो officers है उनका average जो है दिन का वो 550 है और जो non-officers है यानि कि जो बड़े उची post पे नहीं है कोई बड़े officer नहीं है उस office में small workers है उनका जो daily average है वो 120 है तो आपको बताना है तो फिर आपको बताया गया है अगर number of officers 16 है तो पता लगाओ non-officers कितने office में ठीक है यहां पर एक में color change कर लेती हूं तो average जो है पूरे office का वो है 200 per day ठीक है यह आपको ध्यान रखना है कि पूरे office का जो average है वो है 200 rupees per day अभी इसको हम side करते हैं अभी जो हमको बाखी चीज़े दी गई है हम उसको लिखते है average दिया हुआ है हमको officers का average of officers जो officer post पे है उनका average क्य क्या दिया हुआ है हमको दिया हुआ है rupees 550 इनका total हम कैसे निकालेंगे total हम निकाल लेते हैं अगर हमें average के साथ साथ number of officers भी दिया गया होता तो दिया हुआ है number of officers को भी number of officers कितने हो गए 16 अगर number of officers 16 है और इनकी average salary daily की 550 है तो इनहीं की total salary कितनी होगी officers की total salary officers की कितनी होगी 550 into 16 जब हम 550 को 16 से multiply करेंगे तो वो आ जाएगा 8800 रुपीज ठीक है तो ये तो आ गई भाई salary officers level पर काम करने वालों की ठीक है अब किसकी salary दी गई है non officers तो average salary of non officers क्या है average of non officers उनकी salary कितनी बताई है average बोली है rupees 120 पर income total नहीं निकाल सकते क्योंकि हमारे पास income number of number of non officers हमें पता ही नहीं है तो हम लेट कर लेते हैं कि number of non officers जो है number of non officers लेट कर लेते हैं हम x अगर number of non officers हमने लेट कर लिया x और उनका average है 120 तो total of non officers क्या हुआ total of non officers non officers की total income क्या हुई उनकी average into number of officers sorry non officers तो 120 एक्स ठीक है 120 एक्स हुआ now अब क्या करना है अब हम क्या कर सकते हैं पूरे office की हमको average पता है 200 पूरे office का average है 200 और पूरे office का total क्या होगा officers का officers की income का sum plus non officers की income का sum यानि की 8800 average होता है average equals to total upon number of जो भी है तो average है पूरे office का 200 total क्या है daily का officers post के काम करने वालों का total है 8800 और non officers post के काम करने वालों का total है 120x और number of officers कितने है 8800 number of officers है 16 total employee कितने होंगे number of officers है 16 और non officers है x तो इन दोनों का sum officers है 16 और non officers है x तो इन दोनों का sum जो है total number of person working in the office जो है हमको मिल जाएगा अब हम इसको solve कर लेते हैं यह 16 जो है यहां चला जाएगा 200 के पास 16 plus x काफी freaky question है पर जिसको average का पता होगा वो solve कर लेगा इसको easily 120 x तो जब हम इसको solve करेंगे 200 into 16 आपको मिल जाएगा 3200 plus 200 x equals to 8800 plus 120 x तो मैं इसको यहां पर solve कर देती हूं अगर आप 200 के पास 120 x को लेके जाएंगे अगर आप 200 के पास 120 x को लेके जाएंगे और subtract होगा तो यह हो जाएगा 80 x equals to 8800 के पास 3200 को लेके जाओगे subtract करोगे तो आपको मिल जाएगा 5600 ठीक है इस 0 से यह 0 को cancel यह x जब यह 8 जब 560 को जाके डिवाइट करेगा तो 8 7 जा 56 यानि कि 70 पेल भी दा आंसर यानि कि x जो है 70 है यानि कि number of non-officers x क्या था आपका x था आपका number of non-officers वो है 70 और आपसे question में क्या पूछा है find the number of non-officers यानि कि number of non-officers जो है 70 तो option c is the correct answer यह काफी अच्छे question थे average की मतलब अगर नहीं solve कियोंगे किसी में तो उसके लिए solution जो है complicated होने वाला है बट अगर आपने इस video को देख लिया है तो आप ऐसे question बिलकुल solve कर पाएंगे और जैसे कि आपने previous questions को देखा यह सब भी UPSC के ही question है यहां पर लिखा भी हुआ है कि UPSC 2013 में पूछा गया था यह UPSC 2007 में पूछा गया था तो इसी तरी की question आते हैं चिके तो मैं अपनी आज की video को यही पर end करती हूँ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज इसको like करना जादा से जादा share करना अगर आपको कोई भी doubt आता है तो please comment section में मुझसे जरूर पूछिए अगर आपको कोई particular question बिलकुल भी समझ नहीं आता है तो भी मुझे बताएगा मैं अलग से बिलकुल अच्छे से explain करके slowly slow speed में आपको उसको दुबारे से upload कर दूँगी बट अपने doubt को doubt मरत रहनी दीजिएगा okay and please मेरे चानल को subscribe कीजिए thank you